बहुत कम टाइम में लाखों करोडों फैंस की चहती बनने वाली शहनाज गिल आज कुछ ठीक नहीं है बिग बहुत से शहनाज गिल को जितनी ही पॉपलिटी मिली उतनी ही वो परशान होने लगी है हाला कि शहनाज गिल ने अपनी इस परिशानी को खुल कर तो नहीं बताया लेकिन जिस तरह से उन्हों ने जिन्दगी की सचाई बताई वो बड़ी ही शाजिस की तरफ इशारा कर रही है देसर शहनाज गिल ने अपनी एक खुबसूरत फोटो के साथ कैप्शन लिखा फोटो में शहनाज गिल किसी हूर की परी से कम नहीं लग रही थी लेकिन लोगों ने शहनाज के कैप्शन पर नजर डाली तो बहुत कुछ कह रहा था जी हाँ शहनाज गिल ने लिखा कि अगर आप किसी दूसरे के लिए कुआ खोद रहे हैं तो आप अपने लिए भी कुआ खोद रहे हैं शहनाज गिल के स्कैप्शन से अंदाजा लगाया जा रहा है कि या तो हो काम ना मिलने की वज़े से परिशान है या फिर उनकी जंगा कोई और काम करने लगा है वैसे तो लगडाउन में हर कोई काम ना मिलने से परिशान है लेकर शहनाज के लिए अब चुनोती बन गई है क्योंकि बिग बॉस 14 भी शुरू होने वाला है और जब दूसरे सीजन शुरू होता है तो बिग बॉस के पहले सीजन के कंटेंस्टेंट को कोई याद नहीं रखता है शहनाज के फैंस के मताबिक अगर लॉकडाउन ना होता तो वो कई गाने और फिल्मों में नज़र आ चुकी होती खैर शहनाज गर भैटे ही भुला दूंगा और जसी गिल के साथ कह गई सौरी गाना शूट करवा चुकी है जिनने फैंस का काफी सपोर्ट मिला फैंस शहनाज को जल्दी वॉलिवुट में देखना चाहते हैं और शहनाज भी फैंस का ये सपना पूरा करेंगी क्योंकि बिग बोस से निकलते ही वो मुंबई में रह रही है और वो यहाँ कुछ करके ही पंजाब लोटेंगी पैसे आपको क्या लगता शहनाज किस वज़े से परिशान है कमेंट करके ज़रूर बता है मेलाम नियूज रिपोर्ट